कि उम्मीदवार नहीं मिलेगा शायद कल की वो तस्वीर काफ़ी ज़्यादा वायरल भी है जब आप डॉक्टर साहब के पास गए।
ऐसा है, मैं डॉक्टर साहब के पास हम जो गए वो इस उम्मीद के साथ गए क्योंकि उससे पहले क़यादत ने उनका नाम उछाला था और वो हमें पहले मना कर चुके थे, तो वो बात क्लियर करने गए थे। उन्होंने कहा कि मेरा सियासत से कोई मतलब नहीं, मैं केवल उसमें हूँ। परंतु उससे पहले जब ये वायरल उनकी तरफ से हुआ तब तो ये सवाल लोगों ने नहीं उठाया कि भाई दो बड़े डॉक्टरों के ऊपर मुकाबला होगा और वो उनके ऊपर जुआ खेलने का काम करेंगे। उन्होंने कहा मेरे पास तो कोई आया भी नहीं, ना मैं गया और ना मेरा सियासत से कोई मतलब है। बाकी समाजवादी पार्टी में मांगेराम कश्यप भी उम्मीदवार हैं, समाजवादी पार्टी से परीक्षित भी उम्मीदवार हैं, समाजवादी पार्टी से ब्रजेश कुमार विश्वकर्मा भी उम्मीदवार हैं, पर समाजवादी पार्टी से मुल्की राज सैनी जी के सपुत्र वो भी उम्मीदवार हैं, पर समाजवादी पार्टी से पूर्व विधायक मजूर अख्तर साहब ने भी आवेदन दिया है, समाजवादी पार्टी से पूर्व जिलाध्यक्ष मजाहिर मुखिया साहब ने भी आवेदन दिया है, समाजवादी पार्टी से और भी लोगों ने आवेदन दिया है। अभी कल हमने आवेदन लिए हैं और राष्ट्रीय अध्यक्ष जी जैसा भी फैसला करेंगे यहाँ के राजनीति को और सियासत को देखते हुए निश्चित रूप से आप बेफिक्र रहिए और आप ये बात देख लेना कि भविष्य में जो मुकाबला और जब हराने का होगा तो समाजवादी ही पार्टी उसे हराने का काम करेगी।
क्योंकि कल से लगातार ये बात कही जा रही है, देखिए डॉक्टर कलीम अहमद ने तो मना कर दिया चुनाव लड़ने के लिए, तो वहाँ ये पूछने जा गए थे संजय गर्ग जी कि आपको बसपा से चुनाव लड़ाया जा रहा है या जब इमरान मसूद समाजवादी में थे तब आपकी मेयर के लिए बात हुई थी, या फिर ये कहने गए थे कि नहीं समाजवादी से आप चुनाव लड़ लीजिए।
नहीं नहीं, हम तो जर्नल उनसे कहे लेने के लिए गए थे कि अगर आप चुनाव लड़ना चाहते हैं तो हम आपके लिए वो करेंगे, परंतु उन्होंने कहा कि मैं चुनाव नहीं लड़ना चाहता क्योंकि मेरा परिवार का और मेरा कोई सियासत से मतलब नहीं है, मैं अपने प्रैक्टिस में हूँ, प्रोफेशन में हूँ।
हम्म। तो लेकिन एक ऐसे व्यक्ति के पास आप गए जो पार्टी संगठन से नहीं जुड़ा, जो पार्टी के लिए कुछ ज़्यादा मत
ये मेयर का पद है, मेयर का पद एक गरिमापूर्ण पद होता है, तो निश्चित रूप से गरिमामय आदमी को इस बात के आशय के साथ कि वो हमारी विचारधारा के हैं, हमारे से उनकी रोज उस बारे में वार्ता होती है, उनकी शुभ कामनाएँ हम लोगों के साथ हैं और इस आशय के साथ लोगों ने तय करा तो लोग तय करके चले गए। इसमें क्या, हर आदमी हर पार्टी अपना आधार बढ़ाती है, तो अगर हम भी अपनी विचारधारा के तहत उनके पास गए तो कोई गुनाह तो किया नहीं।
जब इमरान मसूद समाजवादी पार्टी में आए तो सबसे पहले मिलने के लिए आपसे आए थे। आपको लोग कहते हैं कि काजी परिवार के बड़े नज़दीकी व्यक्ति हैं, तो क्या वो नज़दीकियां संजय गर्ग जी अब नहीं रही हैं या बसपा में जाके इमरान मसूद ने गलत फैसला किया?
देखिए, ये ये एक वैचारिक लड़ाई है। वैचारिक लड़ाई में मैंने मैं समाजवादी पार्टी में मैं अभी तक आठ चुनाव लड़ चुका, जिसमें से मैं पांच चुनाव समाजवादी पार्टी के चुनाव चिन्ह पर, एक जनता दल के चुनाव चिन्ह पर और एक चुनाव जो है वो RASHEED MASOOD साहब की पार्टी से हमने बानवे में लड़ा था, वो बानवे में कह रहा, छियानवे में, वो 2002 में, दो एकता पार्टी ऑफ इंडिया से।
हम्म, तिरानवे। अच्छा। जी जी। हम्म, जी जी।
तो मैं, मैं जो रशीद साहब का जो पैगाम है वो निश्चित रूप से मोहब्बत और मानवता का पैगाम है जिसे लेकर हम चल रहे हैं।
हम्म।
परंतु सियासत विचारों का रिश्ता खून के रिश्ते से ज़्यादा गाढ़ा होता है। मेरा रशीद साहब से रिश्ता विचारों का रिश्ता है। तो खून का रिश्ता देखने वाले अपने अंदर झांक कर देखें कि उन्होंने उनके विचारों के आधार पर कितना आगे बढ़ने का काम किया। नफरत कभी भी मोहब्बत का जवाब नहीं हो सकती और मोहब्बत नफरत की सबसे बड़ी काट है। हम सभी लोगों को साथ लेकर चलने वाले वो लोग हैं और इसलिए इस बात का उल्लेख उन्हीं के अभी पिछले 26 जनवरी को आपके उन्हीं के परिवार के लोगों में आपस में द्वंद्व में जनता के सामने आया है।
हम्म।
इसलिए मैं उन तमाम चीज़ों की तरफ जाना नहीं चाहता और ना ही ये व्यक्ति उसका सवाल है।
हम्म।
इस समय संविधान खतरे में है।
हम्म।
इस समय पूरा हिंदुस्तान बेरोजगारी से, अपना महंगाई से और भ्रष्टाचार से, इन दो चीज़ों तीन चीज़ों से बहुत ज़्यादा परेशान है। सहारनपुर में कुछ और हैं और बाहर कुछ और हैं, ये बात संभव नहीं है। एक टापू की तरह आप पूरे उत्तर प्रदेश की सियासत को नहीं देख सकते। ये 25 करोड़ से ज़्यादा की आबादी का प्रदेश, इसे केवल एक जिले के राजनीति से आप पार्टी का आकलन नहीं कर सकते।
लेकिन एक करिश्माई चेहरा भी चाहिए जो मुस्लिम का लीडरशिप को आगे बढ़ा सके।
करिश्मा तो आज तक मुसलमानों की एक मुसलमानों की पसंदीदा एकमात्र पार्टी समाजवादी पार्टी है।
आपके विधायक नज़र नहीं आ रहे हैं ज़िले के अंदर, पार्टी मीटिंग्स में नहीं आ रहे हैं।
आज तक उन्होंने तो लीडरशिप भी है, क्यों नहीं है?
लीडरशिप भी तो चाहिए विधायक जी। ज़िले के अंदर दिखाई नहीं देते हैं, कोई बेहट तक सीमित है तो कोई लखनऊ तक सीमित है।
ज़िले के अंदर ज़िले के अंदर नहीं, ज़िले के अंदर दो विधायक तो समाजवादी पार्टी के हैं।
हम्म।
दो, दो दोनों विधायकों दोनों विधायकों को
दो विधायक हैं, एमएलसी हैं।
कोई भी व्यक्ति अपने आप को बड़ा बनाने के लिए कुछ भी कह सकता है किसी दूसरे व्यक्ति को, परंतु राजनीतिक समीकरणों में क्या समीकरण निकले हैं? दो विधायक हैं, वो जो जो ये बात कह रहे हैं वो अपने गिरेबान में अंदर से झांक कर देखें कि उन्हें उनके उन्हें जिताने में उनका कितना बड़ा रोल रहा, और ये सारी जनता जानती है कि उनका क्या रोल रहा। उसके बावजूद भी लोगों ने उन्हें वोट दिया और वो जीत कर गए। तो आप ये नहीं कह सकते कि वहाँ विधानसभा के फ्लोर पर यहाँ की नुमाइंदगी करते हुए तमाम अधिकारों को लड़ने का काम उन्होंने किया है और कर रहे हैं।
ये भी कहा गया,
केवल एक ही कोई व्यक्ति इस बात के उसमें रहे, दम्भ में रहे कि मेरे ही द्वारा ये है या मैं ही वो हूँ, तो तो उन उन्होंने कहा उन, उन्होंने कहा होगा, परंतु ये भविष्य उस बात का जवाब दे देगा और जनता ही उस बात का जवाब।
नहीं कहा उन्होंने कि मेरे बिना तो उम्मीदवार समाजवादी पार्टी को नहीं मिलेगा, और वो स्थिति भी मुझे लग रहा हो रही है।